मतलब ये पेट्रोल क्यों नहीं गए पेट्रोल के साथ उस time?
C N G petrol का जाने के अ, न जाने का ये सलाह था कि दो सौ तीस किलोमीटर सी एन जी भरना पड़ता है।
दो सौ तीस किलोमीटर जाने के बाद।
हाँ, सी एन जी टैंक full करना पड़ता है, इसलिए।
और ये वैल्यू फॉर मनी अभी अगर अभी तो है स्टिल चल रही है, लेकिन अभी तो आपको पता ही मारुति सुजुकी ने इनोवा जैसी एक गाड़ी लॉन्च कर दी है इन्विक्टो, उसका क्या आपके मन में विचार है, लेने के विचार है कि वो भी seven seater practical M P V है, क्योंकि इनोवा जैसी सिमिलर दिखती है जो हाई क्रॉस आई है अभी।
हाँ हाँ। इन इनोवा का माइलेज थोड़ा बहुत ब- कम है बहुत।
हाँ, और आपको ये बात पत, मतलब ये पता नहीं, लेकिन आप डीजल इंजन के साथ आते हैं। एक बात बताओ, जो पेट्रोल में अट्ठारह उन्नीस तक विथ एसी दे देती है आपको, विथ तो भाई लैग नहीं मारता भाई साहब आपका जो है इंस्ट्रूमेंट्स इंस्ट्रूमेंट लैग वगैरह नहीं मारता, बीच बीच में अटकता वगैरह नहीं, फाइन सर चलता है मतलब कंपनी।
हाँ हाँ। नहीं नहीं नहीं, हाँ क्लियर हाँ हाँ।
हेलो भाई, मैं ओमकार, आज एक ऐसे ओनर से आपको मिलाऊंगा जो सेवन सीटर प्रैक्टिकल जो है वो एम पी वी अर्न करते हैं। अभी दो हज़ार तेईस में बहुत सारी जो है वो गाड़ियाँ आई हुई है, एम पी वी शेप में हो चाहे एस यू वी शेप में हो, लेकिन अभी सुजुकी की हाल ही में जो अभी लॉन्च हुई इन्विक्टो मारुति सुजुकी की, उसको लेना जो लोग प्रेफर कर रहे हैं। और ज़्यादातर के मारुति सुजुकी आप पता है जो है वो पेट्रोल में शुरुआत होती है, डीजल डिसकंटिन्यू कर दिया जो फियाट का इंजन आता था, लेकिन अभी दो हज़ार तेईस में जो है मारुति सुजुकी Ertiga जो जो है वो अर्न करते हैं। और लेकिन इसमें एक जो है मैं आज बात बताऊं बताऊंगा इस गाड़ी में दो हज़ार तेईस में ये जो गाड़ी डीजल रखना, मतलब ये तो मॉडल दो हज़ार उन्नीस से पहले का है, क्योंकि उसके बाद ये D D I S की पहले बीजिंग देख लो, उसके बाद ये इंजन डिसकंटिन्यू कर दिया था मारुति सुजुकी ने। और फिलहाल अभी अंदर जो है वो इंटीरियर विंटीरियर देख के ओनर ने जो है वो मारुति सुजुकी जो है वो दो हज़ार उन्नीस के पहले वाली D D I S technology के साथ आती हुई ये कैसी रखी है देख लो, कितनी मेंटेन वेल मेंटेन रखी है देख लो। मतलब आज की रेट में ये गाड़ी M P V seven seater पे एक तो प्रैक्टिकल है, और उसके बाद ज़्यादातर के C N G with petrol में अगर माइलेज और फ्यूल इफिशियंसी के मामले हो तो Ertiga लेना ही ज़्यादातर के लोग पसंद करते हैं, जिनकी जो फैमिली होती है वो बड़ी होती है, सेवन लोग होते हैं उसमें जो है फैमिली में, वो ये प्रैक्टिकल जगह लेना पसंद करते हैं गाड़ी, क्योंकि इसमें बारह सौ सी का इंजन फोर सिलेंडर आता है और उसके बाद आपको C N G with petrol आपको नाइनटीन के ऊपर माइलेज देती है। और सबसे इंडिया का जो है वो फ्यूल इफिशियंसी के मामले में आपके जेब में अच्छा खासा जो है वो सेव करने वाला ऑप्शन, आपके पैसे बचाने वाला ऑप्शन ये है। और लेकिन आज जो भाई साहब अर्न करते हैं, ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए उन वेस्ट ना करते हुए उनसे मिला देते हैं पर्सनली। सबसे पहले भाई स्वागत है आपके चैनल, हमारे चैनल में। सबसे पहले इंट्रोडक्शन हो जाए भाई साहब, आपका नाम क्या है वैसे?
मेरा नाम अवधूत। अवधूत, मैं ड्राइवर ही हूँ।
अवधूत जी, क्या करते हो बेसिकली बिजनेस? ड्राइवर हो, खुद की है ये व्हीकल है?
हाँ
तो यहाँ पे मतलब ये आप कमर्शियल, मतलब ये कमर्शियल यूज़ करते हो उसका, मतलब पैसेंजर वगैरह यहाँ पर मुंबई ले जाना हो या फिर ट्रैवल करना हो, मतलब ये आमतौर पर इस गाड़ी का फ्लीट ऑपरेटर का यूज़ करते हैं आप, टैक्सी ऑपरेटर ओरिएंटेड लिए गाड़ी।
हाँ
आप लोग जो है वो इसके साथ अगर अगर दूसरे को ले जाना हो तो पैसे वैसे लेकर फ्लीट ऑपरेटर का यूज़ करते हो इस इन जैसे गाड़ियों का।
हाँ।
तो सबसे पहले एक बात बताओ, ये क्या चीज़ है, अभी कितने साल हो चुके हैं गाड़ी को?
ये दो हज़ार अठारह का मॉडल है।
दो हज़ार अट्ठारह, मतलब चार पाँच साल बीत चुके हैं।
हाँ हाँ
और ये मैं एक सबसे बात बताऊँ, मारुति सुजुकी ertiga जो है वो ज़्यादातर के जो कौन बंदे रखते हैं, जो जिनकी फैमिली ज़्यादा बड़ी है और उसके बाद उनको फ्यूल इफिशिएंसी चाहिए, पेट्रोल चाहिए ज़्यादातर के, और वो सी एन जी के साथ जा सकती है।
हाँ हाँ।
अभी ये क्या चीज़ है मेरे को बताओ, D D I S diesel engine के साथ आप गए, लेकिन डीजल आप भरवाते हो, कितने तक माइलेज क्लेम करती है गाड़ी?
आ, अभी ये सिंगल रोड है ना, ये जो सिंगल रोड है ना, तिथे एकोणीस।
हाँ, वो ये जो सिंगल रोड आपको दिख रहा है, मतलब ये एक्चुअली ये जो हाईवे है, हाईवे में अगर बात करते हो बिना रुके, मतलब सत्तर अस्सी पे क्रूज करते हो, ज़्यादा खींचते नहीं हो गाड़ी।
हाँ हाँ
ये D D I S engine जो डीजल इंजन आता है, वन पॉइंट थ्री लीटर आता है, इसमें one point two litre petrol आता है। इसमें करीबन ये वाला इंजन जो है पर्टिकुलर अट्ठासी बी एच पी अराउंड छोड़ लेता है, एक सौ पंद्रह न्यूटन मीटर का टॉर्क छोड़ छोड़ता है ये वाला पर्टिकुलर इंजन। अभी इसकी एक सबसे खास बात बताओ, टर्किश इंजन है, एक तो फियाट का इंजन है।
हाँ।
अभी फियाट का इंजन लेने का क्या चक्कर था आपको, मतलब ये पेट्रोल क्यों नहीं गए पेट्रोल के साथ उस टाइम?
सी एन जी पेट्रोल का जाने के अ, न जाने का ये सलाह था कि दो सौ तीस किलोमीटर सी एन जी भरना पड़ता है।
दो सौ तीस किलोमीटर जाने के बाद
हाँ, सी एन जी टैंक full करना पड़ता है, इसलिए टाइमिंग वेस्ट होता है बहुत रास्ते में।
बहुत टाइम वेस्ट हो जाए।
हाँ,
सबसे पहले गाड़ी में तो बैठो भाई, भाई साहब कैसे, मतलब आपकी हाइट एडजस्ट होती है कि नहीं, आपको कैसे शिकायत है गाड़ी में? जब आप बैठते हो गाड़ी में क्या फील करते हो पहले?
गाड़ी तो बढ़िया है, बहुत बढ़िया है।
बढ़िया है, और कंफर्ट के हिसाब से, बैठने के हिसाब से,
हाँ, कंफर्ट से हिसाब से तो बहुत बढ़िया है गाड़ी।
और ये वैल्यू फॉर मनी अभी अगर अभी तो है स्टिल चल रही है, लेकिन अभी तो आपको पता है मारुति सुजुकी ने इनोवा जैसी एक गाड़ी लॉन्च कर दी है, इनविक्टो।
हाँ हाँ।
उसका क्या आपके मन में विचार है, लेने के विचार है कि वो भी seven seater practical M P V है, क्योंकि इनोवा जैसे सिमिलर दिखती है जो हाई क्रॉस आई है अभी।
इन इनोवा का माइलेज थोड़ा बहुत ब- कम है बहुत।
हाँ, और आपको ये बात पत, मतलब ये पता नहीं, लेकिन आप डीजल इंजन के साथ आते हैं। एक बात बताओ, जो पेट्रोल में अट्ठारह उन्नीस तक विथ ए सी दे देती है, आपको विथ ए सी सच्ची बात बताना कितने तक माइलेज दिया है डीजल इंजन के साथ?
हाँ हाँ, डीजल इंजन के साथ अठारह तक जाती है।
अट्ठारह तक जाती है।
हाँ
तो सबसे पहले ये भाई सब देख लो, डी डी I S की बेजिंग आपको यहाँ पे मिलती है, और वही सिमिलर वन एटी फाइव वाले टायर प्रोफाइल आपको मिल जाते हैं, one eighty five sixty five R fourteen वाले। और यहाँ पे जो है वो के सीरीज का बी ट्वेल्व इंजन मिलता है, वही फोर सिलेंडर, लेकिन ये जो है वो डीजल इंजन है, वन पॉइंट थ्री लीटर आपको इंजन यहाँ पे मिल जाता है। और यहाँ पे ये आपको जो भाई साहब है वो टू थाउजेंड एटीन में ये जो Ertiga अर्न करते हैं। और अंदर जैसे मैं लेके चलता हूँ, इसकी जो मेंटेनेंस कॉस्ट है वो क्या है, ये मेंटेनेंस बहुत करना पड़ता है। अब ये थोड़ा सा डल पड़ चुका है मेरे हिसाब से, तो इसमें आपको बेज कलर के साथ ये ब्लैक देना चाहिए था।
हाँ, थोड़ा।
ये बहुत लोगों की डिज़ायर, मेरे पास तो खुद के पास डिज़ायर है, आपको तो पता ही होगा, अगर ना पता हो तो बता दूँ।
हाँ
डिज़ायर का सिमिलर वही इंटीरियर है, और ये थोड़े से चीप दे रखा है। मतलब आपके विचार क्या है इसमें बारे में? ब्लैक होता तो मेंटेनेंस कम होता, ये व्हाइट करके आपको ऐसा नहीं लगता कि थोड़ा सा भी गंदा अगर पैर हो तो इसमें निशान जल्दी पड़ जाते हैं क्या?
हाँ, साफ सफाई अच्छा अच्छी तरह से रखना पड़ता है इसको।
लेकिन बहुत वो टाइम वेस्ट हो जाता है। अगर काला हो, ग्रैंड आई टेन वगैरह देखते हो उसमें काला ही आता है पूरा इंटीरियर।
हाँ, टाइम तो। हाँ
और एसी वेंट का क्या चक्कर है, अगर मान लो कड़ी धूप में खड़ी है गाड़ी और आप एसी जल्दी मतलब चलाते हो, कितने ये चारों के चारों एसी वेंट्स पीछे वाले पैसेंजर को सेवन सीटर मतलब पीछे तक आसानी से ठंडा कर देते हैं।
हाँ हाँ हाँ, ठंडा कूल कर देते हैं।
कितना मिनट लगता है मतलब अगर गर्म हो पूरी भरी हो
मैक्सिमम एक पाँच से दस मिनट तक पूरा कूल हो जाता है गाड़ी।
पूरा कर देती है। लेकिन आपको थोड़ा ये डीजल, मैंने फिर डीजल वेरिएंट चलाया नहीं है, पेट्रोल वेरिएंट चलाया, तो डीजल में D D I S में आपको माइलेज तो देती है, आपने बोला विथ एसी देती है, कितना तक लास्ट दिया है आपको ऑन रोड अगर आप नॉर्मली चलाते हो?
हाँ हाँ हाँ, इतने सीधे।
अस्सी
मैं अगर जीरो फोर पे जब चलता हूँ हाईवे पे तो मेरे तो बाईस ट्वेंटी, हाँ ट्वेंटी टू तक दिया।
हम्म बाईस तक दे देती विथ एसी, क्या बात कर रहे हो?
हाँ, ये ए सी ट्वेंटी तक दिया है और नॉन ए सी ट्वेंटी two दिया है।
हम्म फिफ्थ गियर मैनुअल में आपको फिफ्थ में एंगेज करने के बाद उतना दिया है और विथ एसी।
हाँ, वही तो।
और राहुल, और आपको लोड वगैरह जर्क वगैरह महसूस है जब आप एसी ऑन करते हो थोड़ा?
हाँ, ए सी ऑन करता हूँ तो।
तो डीजल में टॉर्क होने के बावजूद भी इतना जोर।
हाँ, डीजल में भी थोड़ा। हाँ
तो भाई कैसे मतलब पीछे वगैरह देखे तो गाड़ी सेवन सीटर प्रैक्टिकल सबसे कहा जाता है। भाई साहब ने जो है डीजल इंजन लिया, लेकिन ज़्यादातर की जो Ertiga जो लेते हैं वो डीजल इंजन नहीं प्रेफर करते, पेट्रोल इंजन प्रेफर करते हैं ज़्यादातर, क्योंकि माइलेज ओरिएंट को लेके। लेकिन कहीं ना कहीं हिसाब से आपको यही लगता है कि पेट्रोल इंजन से थोड़ी, आपने पेट्रोल चला के रखी है Ertiga, इससे पहली वाले मॉडल चलाया था कि यही मॉडल चला चला के रखी है?
हाँ, पेट्रोल चला के देखिए। नहीं, अभी लेटेस्ट का चला के देखा है। हाँ, ये हाँ।
यही वाला लेटेस्ट पेट्रोल। आपको फ़र्क महसूस हुआ डीजल में और पेट्रोल में?
हाँ, फर्क है डीजल और पेट्रोल में।
ज़्यादा टॉर्क फेंकते हैं, लेकिन डीजल का स्वाद ही अलग होता है।
हाँ हाँ
और यहाँ पे अगर बैठते हो पीछे, सबसे बढ़िया जो आपको चीज़ लगी हो, जो Ertiga आपको लेने के जो आपने सोचा, क्या लगा था आपको? ये सीट्स
हाँ, ये सीट्स कंफर्ट है सर।
सबसे कंफर्टेबल सीट्स, मतलब इनोवा के बाद अगर कोई जा रहा हो तो बंदा कोई अगर अं- अंदर चढ़ रहा हो तो भाई साहब ये देख लो, मैं बैठता हूँ, सिक्स फीट का बंदा आराम के साथ बैठ सकता है।
हाँ, कंफर्ट। हाँ
थाई सपोर्ट अच्छा है, नीरूम अच्छा है। फिलहाल ये थोड़ी आगे झुकी हुई है सीट्स, अगर मैं पीछे कर दूँ तो पूरी की पूरी जो है वो रिक्लाइन हो जाती है सीट। और सबसे खतरनाक चीज़ यहाँ पे आपको सेवन सीटर प्रैक्टिकल आपको मिल जाती है, मतलब दो बंदे आराम के साथ बैठ सकते हैं। थाई सपोर्ट फिलहाल इतना अच्छा नहीं है, चाइल्ड रो है, लेकिन ट्वेल्व वोल्ट का पावर, ये भाई सब ट्वेल्व वोल्ट का पावर सॉकेट जो यहाँ पे है प्लेस, ये आपने डलवाया था कि कंपनी फिटेड है कि थर्ड कंपनी फिटेड है?
हाँ हाँ, कंपनी फिटेड है। हाँ
क्या बात कर रहे हो, मतलब इनोवा में भी मिसिंग है वो चीज़ यहाँ पे, वो सिर्फ सिर्फ उन्होंने बूट पे जो है वो पावर सॉकेट डाल दिया।
हाँ
बॉटल होल्डर तक आपको दिखाई पड़ते, अंदर ऐसी कुछ कैबिन लगते हैं। अभी सच बात बताना, पहले वाले Ertiga आपको D D I S engine, वही सिमिलर इंजन आता था, वो इंटीरियर पसंद था कि ये वाला इंटीरियर पसंद है?
हाँ हाँ, ये ये वाला इंटीरियर है।
थोड़ा अट्रैक्टिव लगता है नहीं।
हाँ, अट्रैक्टिव।
और इसमें ये आपने जो है वो थर्ड पार्टी डलवाया हुआ है कि कंपनी फिटेड आता है जो इंस्ट्रूमेंट्स है वो?
नहीं नहीं, अ, ये डाल डा, हाँ, ये डाला हुआ है।
टच स्क्रीन टच स्क्रीन पैनल है वो, ये आपने डाला हुआ है?
हाँ, डाला हुआ।
हाँ, तो भाई लैग नहीं मारता भाई साहब आपका जो है इंस्ट्रूमेंट्स, इंस्ट्रूमेंट लैग वगैरह नहीं मारता, बीच बीच में अटकता वगैरह नहीं?
हाँ, नहीं नहीं नहीं, हाँ, क्लियर है।
फाइन सर चलता है, मतलब कंपनी ने दिया नहीं था।
हाँ हाँ।
अच्छा, तो ये थी भाई कुछ जो है वो ownership review D D I S engine के साथ। सबसे कमाल की बात बताओ अवधूत जी की, जो अवधूत जी ज़्यादातर के पेट्रोल गाड़ियाँ लेते हैं वन पॉइंट टू लीटर, इन्होंने जो है D D I engine engine रखा है। और अभी तक जो है वो मेंटेनेंस का क्या चक्कर है, डी डी डीजल इंजन ऐसे बोलते हैं इन, इनके फियाट के थोड़ा मेंटेनेंस मेंटेनेंस से लोगों के विचार है, आपको क्या है?
नहीं नहीं, मेंटेनेंस मेंटेनेंस के बारे में तो बहुत बढ़िया है गाड़ी, कुछ प्रॉब्लम नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
आज तक कोई भी मेंटेनेंस नहीं है, जीरो मेंटेनेंस, जैसे पेट्रोल इंजन स्मूथ चलता है वैसे।
हाँ, अभी दस किलो दस हज़ार किलोमीटर के बाद।
और ये थोड़ा पेट्रोल इंजन जो के सीरीज इतना रिफाइंड स्मूथ इंजन माना जाता है, जो अंदर कैबिन में आवाज़ भी नहीं आती, बराबर।
हाँ हाँ।
और डीजल इंजन में आपको थोड़ा शोर सुनाई देता है अंदर कैबिन में थोड़ा।
सुबह सुबह थोड़ा शोर होता है, अगर रनिंग कर लिए हाँ, पाँच दस किलोमीटर गया ना गाड़ी तो कुछ problem.
सो हाँ, उसके बाद नॉर्मल पे आने के बाद जो आर पी एम डाउन मारते हैं। तो Avadhoot ji thank you so much हमारे साथ टाइम स्पेंड करने के लिए। अवधूत जी जो है वो वन पॉइंट थ्री लीटर का D D I S engine use करते हैं अभी भी, और वो बोलते हैं कि माइलेज इक्कीस का देती है जो है Ertiga. हर किसी के जो है वो अपने अपने जो विचार होते हैं। अभी जो गाड़ी वो ऑन करते हैं तो दो हज़ार अट्ठारह में लेते हैं और अट्ठारह में इक्कीस का माइलेज मिला D D I S engine के साथ। और जो जो कुछ भी हमारे भाई है जो बोलते हैं कि इसके जो मेंटेनेंस होते हैं ज़्यादातर के इंजन के, मैं बता दूँ उसके कोई मेंटेनेंस नहीं होते। अच्छा आराम के साथ आपको अगर अगर पूरा तेल वेल गाड़ी में परफेक्ट रखते हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं होती। जो Ertiga है वो अपने सेगमेंट में सबसे किंग मानी जाती है गाड़ी, क्योंकि प्रैक्टिकल सेवन सीटर और कम दाम में मिलती है। और कीमत की क्या कीमत है इसकी, अगर आप सेकंड हैंड भी बेचने जाओ तो आपको अच्छी खासी दाम देके जाएगी, क्योंकि मारुति सुजुकी का आपको व्हीकल आपको देखने को मिलता है। फिलहाल तो पीछे यहाँ पे स्लश वश है तो मैं जा नहीं सकता, लेकिन ऐसा पीछे वाला लुक मिलता है। और अगर पेट्रोल लेते तो सी एन जी डालते क्या उसमें? पेट्रोल अगर लेते इंजन तो सी एन जी रखते क्या?
सी एन जी।
क्योंकि आपके जो है वो बिजनेस के लिए अच्छी होती वो चीज़ तो।
हाँ, डीजल गाड़ी बढ़िया लगती है मेरे को।
हाँ, लेकिन आपको एक ही एक ही बार इन्वेस्टमेंट करनी है, लेकिन कोई प्रॉब्लम नहीं है।
हाँ,
और ये सबसे बढ़िया चीज़, ये वर्किंग करती है कि नहीं देख लो, smart hybrid automatically ए दबाने के बाद रीजनरेशन ब्रेकिंग वगैरह सब होती है।
smart hybrid वो तो बहुत बढ़िया सिस्टम दिया है गाड़ी का। हाँ।
तो thank you so much हमारे साथ टाइम स्पेंड करने के लिए। वीडियो देख लिया आपका बहुत बहुत धन्यवाद। यहाँ पे है two thousand eighteen D D I S Ertiga, यानी कि diesel engine Ertiga. Thank you so much.